हे गाइस, देखो कभी कभी सर मार्केट में क्या होता है कि अच्छा खासा तगड़ा गिरावट देखने को मिल जाता है सर, उसको बोलते हैं profit booking. सर होता क्या है कि जब मान लीजिए आपको अच्छा खासा प्रॉफिट आ गया है, आपको सर अच्छा खासा प्रॉफिट मिल चुका है, तो सर कुछ लोग क्या करते हैं कि सर उसमें से प्रॉफिट बुक करते हैं और प्रॉफिट बुक करके लेके जाते हैं। अब जैसे मान लीजिए कि सर जैसे फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टर होते हैं, एफडीआई हो जाते हैं, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर हो जाते हैं, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर हो जाते हैं, और भी बड़े बड़े लोग होते हैं सर, म्यूचुअल फंड एंड वगैरह वगैरह, रिटेल इन्वेस्टर्स भी देखने को मिल जाएगा। जब सर कुछ भी बहुत हाई चला जाता है, एकदम मतलब समझो हाई, मतलब आउट ऑफ कंट्रोल अगर वो चीज़ चली जाती है सर, तो होगा क्या, अगर मान लीजिए किसी ने अगर यहाँ पर खरीदा है, यहाँ पर अगर किसी ने खरीदा है और सर मान लीजिए कि स्टॉक यहाँ आ गया और यहाँ से स्टॉक थोड़ा सा इंडिकेशन दे रहा है कि तगड़ा गिर सकता है, तो होगा क्या कि बहुत सारे लोग प्रॉफिट बुक करके भागना स्टार्ट कर देंगे। अगर किसी ने सौ रुपये डाला और उसका तीन सौ रुपये हो गए सर, हंड्रेड का थ्री हंड्रेड रुपीज़ हो गया और स्टॉक गिरना स्टार्ट कर दिया, मतलब आपको बहुत ज़्यादा जो है आपका जो प्रॉफिट है वो खा जाएगा मार्केट। तो लोग क्या करते हैं कि भाई चलो 300 भी बहुत है, 300 में से लेट से क्या करते हैं कि सर वो लोग जो है कि मतलब टू फिफ्टी रुपीज़ घर लेके चले जाते हैं सर, टू फिफ्टी रुपीज़ घर लेके चले जाते हैं। टू फिफ्टी इसमें से होगा क्या कि सर उसने हंड्रेड रुपीज़ तो इन्वेस्ट किया था, उसको टोटल जो प्रॉफिट के साथ आया कितना आ गया सर, थ्री हंड्रेड रुपीज़ आ गया, तो टू हंड्रेड रुपीज़ तो प्रॉफिट हो गया। तो सर ये क्या करेंगे, टू फिफ्टी रुपीज़ लेके चले जाएंगे घर और फिफ्टी रुपीज़ छोड़ देंगे कंपनी में। फ्यूचर में वो फिफ्टी रुपीज़ और बड़ा रिटर्न निकाल के दे सकता है, या तो फिर जाएगा तो जाने दो, ऐसा हो जाता है। तो आजकल जैसे कि एक घंटे पहले भी अगर आप देखोगे निफ्टी क्लोज रेट आपको बताया जा रहा है day low on profit booking, तो ये सारी चीज़ें सर हर जगह आपको जो देखने को मिल रही है profit booking. तो कभी-कभी क्या होता है ना कि सर मार्केट गिरता है तो कोई रीज़न नहीं होता। अब लोग सोचते हैं कभी-कभी यार मार्केट गिरा कुछ तो ऐसे रीज़न होना चाहिए जिसकी वजह से मार्केट में गिरावट हुआ, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि सर लोग क्या होता है खुशी से पैसे लेके जाते हैं, तो उस टाइम भी सर क्या होता है मार्केट में थोड़ा गिरावट देखने को मिल जाता है। क्योंकि सर होता क्या है कि स्टॉक को खरीदो तो सर डिमांड और सप्लाई ठीक हो, लेकिन सर स्टॉक को जब लोग बेचना स्टार्ट कर देते हैं खुशी में तो भी स्टॉक गिरना स्टार्ट कर देता है। ऐसा नहीं कि लोग गुस्से से बेच रहे हैं, डर से बेच रहे हैं, नहीं नहीं, खुशी से बेचना स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि सर पैसे भी तो चाहिए ना खाने पीने के लिए, है कि नहीं? तो वही होता है। कभी-कभी एक और रीज़न मैं आपको बता देना चाहता हूँ सर, कभी-कभी क्या होता है कि एक्सपायरी वगैरह सर मंथ के एंड में आना स्टार्ट होता है, ठीक है ना, तो उसकी वजह से भी सर गिरावट देखने को मिलता है, सेलिंग प्रेशर हाई हो जाता है उसकी वजह से मंथ के एंड में। तो अभी जो चल रहा है सर फरवरी का अब लास्ट ही चल रहा है, है कि नहीं, फरवरी का अब लास्ट ही चल रहा है सर, तो यहाँ पर ये भी एक रीज़न हो जाता है सर। तो इसके वजह से भी लगभग थोड़ा थोड़ा मार्केट में अप एंड डाउन आपको देखने को मिल जाता है। देखिएगा पिछले पाँच दिनों में तो मार्केट ठीक ठाक नॉर्मल था, लेकिन अब क्यों रेड में जा रहा, लाल क्यों हो रहा है, क्योंकि सर अब जो है कि लगभग मार्केट जो है एकदम क्या बोलते हैं कि मतलब जो है ट्वेंटी थ्री फरवरी हो चुका है सर, तो आप केवल कुछ दिन ही बचे हैं, दो चार दिन ही बचे हैं, तो और इसमें सैटरडे संडे भी है, तो इस वजह से होता क्या है कि लोग पहले ही profit booking करना स्टार्ट कर देते हैं, तो ये एक अच्छा रीज़न होता है। आइए मुद्दे की बात कर लेते हैं सर, आपकी फ़ायदे वाली बात है, ठीक है।
एम आर पी एल ये जो स्टॉक के बारे में आप लोग देखते हो, आज ये सर तीन परसेंट गिरा हुआ है। कितना? Two point nine eight percent गिरा हुआ है। पिछले पाँच दिन में अगर आप देखोगे तो ग्यारह परसेंट सर ये स्टॉक गिरा हुआ है, इलेवन पॉइंट फोर एट। अगर हम ऊपर से देखते हैं, ऊपर से, तो सर ये जो स्टॉक है fourteen point seven one, पंद्रह परसेंट सर ये स्टॉक जो है टूटा पड़ा है। कितना? फिफ्टीन परसेंट ये स्टॉक टूटा पड़ा है, पंद्रह परसेंट। अब अगर आप देखिएगा तो सर लंबे समय में बात करते हैं तो पूरी ज़िंदगी में पहली बार स्टॉक ने इतना हाई मारा है, इतना हाई जो मारा है सर कंपनी ने पहली बार ऑल टाइम। देख लीजिए, पहले भी सर ये क्या होता था, इस लेवल में रहता था, up and down up and down, तो इसने सारे लेवल को देखिए, एक तो है सर स्टॉक यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी हाई था, उसके बाद गिरावट हुआ, यहाँ पर भी हाई हुआ फिर गिरावट हुआ, यहाँ पर भी हाई हुआ गिरावट हुआ, तो यहाँ पर भी हाई हुआ, तो अब गिरावट होने का सर ज़्यादा चांसेस है। साइकोलॉजिकल मूड बनता हुआ नजर आ जाता है सर, क्योंकि गर्मी के बाद ठंडी आती है तो यार होता क्या है कि ठीक है, अभी मान लेते हैं एग्जांपल मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ठीक है, अब जैसे ठंडी है, ठंडी के बाद गर्मी आएगी तो लोग क्या करेंगे कि सर वो जो स्वेटर वगैरह है ना, स्वेटर वगैरह या मफलर वगैरह ये बहुत सारे मतलब है वो खरीदना बंद कर देंगे लोग, क्योंकि अब गर्मी आने वाली है, लोग अब थोड़े हल्के हो जाएंगे, आप थोड़े बहुत आराम से लगभग जो है आ, मतलब हल्के कपड़े पहनेंगे, क्योंकि सर गर्मी आ जाएगी ना, तो जब ठंडी आने वाली रहती है तो क्या होता है, लोग कुछ महीने पहले ही लगभग जो है ठंडी वाले कपड़े खरीदना स्टार्ट कर देते हैं, मोटे मोटे अच्छी क्वालिटी वाले, ताकि ठंडी से बच पाए। तो जरूरी नहीं है कि जिस दिन ठंडी आई है, ठंडी आज के डेट में स्टार्ट हुई है और आज ही खरीदेंगे कपड़ा, नहीं नहीं, तो होता क्या है, लोग सर कुछ महीने पहले ही एक्शन लेना स्टार्ट कर देते हैं और वो एक्टिविटी पे काम करना स्टार्ट कर देते हैं सर। उसी तरीके से यहाँ पर देखिएगा कि जब भी यहाँ पर भी स्टॉक देखिएगा तो यहाँ पर भी सर काफ़ी अच्छा स्टॉक प्रॉफिट निकाल के दिया था, लगभग 300 परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया था। आपको लग रहा होगा कि ये स्टॉक हाई मारा है, ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पर भी 300 परसेंट तक का हाई था। उसके बाद देख लीजिए आप कितना परसेंट तक का गिरावट था, तो सर 68 परसेंट तक का गिरावट था, 68। और यहाँ पर भी अगर हम देखते हैं तो नीचे से, तो यहाँ पर भी सर स्टॉक 700 परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया। और यहाँ पर एक्सपर्ट का सर टेक्निकल जो चार्ट पैटर्न बनता है, एक्सपर्ट ने बता दिया है, आरएसआई वगैरह अगर आप चाहो देखोगे, चाहे जो भी बुलिश कैंडल वगैरह के हिसाब से अगर आप देखो, देखोगे तो सारी चीज़ें के हिसाब से बोला जा रहा है कि भाई अब थोड़ा स्लो हो जाओ। देख लीजिए आज के डेट में सर ये खबर आया है आज के डेट में, ठीक है, कॉल डेट आपको बताया जा रहा है फरवरी two thousand twenty, sorry twenty three two thousand twenty four, ठीक है। तो साफ साफ बोला गया कि भाई बेचो, क्यों? ये जो स्टॉक है 45 परसेंट तक गिर सकता है, 45 परसेंट तक गिर सकता है। मतलब, मतलब सर कि स्टॉक का टारगेट कितना बताया जा रहा है, वन थर्टी फाइव रुपीज़, मतलब ढाई सौ रुपये का स्टॉक अगर आप देखोगे तो वन थर्टी फाइव रुपीज़ में आ सकता है। तो इस वजह से होता क्या है कि सर लोग पैसा लेके जाना ज़्यादा बेटर एंड सेफ समझते हैं, तो इस वजह से यहाँ पर आपको profit booking देखने को मिल रहा है। और कोई बहुत बड़ा रीज़न नहीं है कि सर कंपनी अब ख़त्म हो रही है या कंपनी में कुछ बहुत बड़ा गड़बड़ हो गया है, ऐसा कुछ भी नहीं है, जस्ट एक profit booking है, ठीक है, और कुछ भी नहीं है सर। आइए एक्सपर्ट की पूरी बात मानते हैं, ठीक है, स्ट्रॉन्ग परफॉर्मर रहा है, काफ़ी अच्छा है, ठीक है।
नीचे में आपको देखोगे तो साफ साफ बताया जा रहा है, मतलब कुछ इन्वेस्टर होते हैं जो देख सकते हो थ्री एनालिस्ट हैं। कितने सर? टोटल थ्री एनालिस्ट ने रिकमेंड किया है आपको। मेरे तरफ से कोई रिकमेंडेशन या एडवाइस नहीं होता है। तो यहाँ पर जो बड़े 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 सर जो एनालिस्ट होते हैं सर, वो डायरेक्ट आपको रिकमेंडेशन देते हैं, डायरेक्ट आपको बोलते हैं कि हाँ भाई हाँ इसको खरीदना है, हाँ भाई हाँ इसको बेचना है, ठीक है। उसी तरीके से सर ये लोग आप लोगों को डायरेक्ट जानकारी देते हैं, रिकमेंडेशन यहाँ पर बताया गया है। तो इनमें से सर दो लोगों का मानना है कि सर स्ट्रॉन्ग सेल करना है, मतलब स्ट्रांगली यहाँ पर लगभग बताया जा रहा है कि सर ये लोग जो है क्या कर रहे हैं, मतलब अपने आप से बोलते हैं ना sir I am strongly disagree with you, उसी तरीके से मतलब नॉर्मल डिसएग्री नहीं है, ठीक है, नॉर्मल नहीं है, यहाँ पर स्ट्रांग, तो वही बताया जा रहा है कि भाई एकदम बेचो नहीं तो कल के डेट में खा जाएगा ये आपका पैसा टोटल। दो लोगों ने बोला। और यहाँ पर देख लीजिए एक जो ऐसे एनालिस्ट हैं उनका मानना है कि सर आप खरीदो तो मत, आप केवल होल्ड ही करो तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ऐसा मानना है। क्योंकि जो लॉन्ग टर्म वाले होते हैं, ऐसा नहीं सर ये कंप-, वही मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ऐसा नहीं कंपनी डूब जा रही है कि या कंपनी ने कोई गलत काम किया या कुछ हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। आप लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप चाहते हो कि नहीं नहीं आने वाले नेक्स्ट फाइव ईयर्स के लिए मैं अभी भी वेट कर सकता हूँ, पेशेंस रख सकता हूँ, तो it's okay बोला जा सकता है भाई, आपके साथ फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन शॉर्ट टर्म में यहाँ पर देख सकते हो साफ साफ यहाँ पर बोला जा रहा है, ठीक है, रिकमेंडेशन फ्रॉम थ्री एनालिस्ट आपको बताया जा रहा है यहाँ पर। और इनका जो सेल्स बढ़ा है उनके ऊपर भी आप चाहो तो ध्यान दे सकते हैं, ठीक है। अभी प्रमोटर्स के पास 88% है सर, 88%। अब ये भी एक डर है कि प्रमोटर्स के पास तो भाई 75% होना चाहिए, और प्रमोटर्स के पास बताया जा रहा है कि सर 88% से भी ज़्यादा है, तो मे बी फ्यूचर में प्रमोटर्स माल बेच सकते हैं। और जब सर प्रमोटर्स माल बेचेंगे तो फिर पब्लिक फंस जाएगी, या ओ एफ एस आ सकता है, ऑफर फॉर सेल भी आ सकता है, या कुछ और भी आ सकता है। तो ये भी एक टेंशन वाली बात है क्योंकि स्टॉक हाई पे भी है और प्रमोटर्स के पास बहुत ज़्यादा है। तो आप लोगों ने देखा होगा कि एक एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, जैसे गवर्नमेंट की सारी कंपनियाँ ऊपर चली जाती है तो गवर्नमेंट क्या करती है, ऊपर बेच देती है, ठीक है। बाकी फॉरेन इन्वेस्टर्स ने भी अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई थी, डोमेस्टिक इन्वेस्टर भी अगर आप देखो तो डोमेस्टिक इन्वेस्टर ने भी अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई थी। बाकी एक पब्लिक ही है जिन्होंने अपना हिस्सेदारी घटाया था, टेन परसेंट से सीधा सेवन परसेंट पे आ चुके थे पब्लिक लोग, ठीक है। तो वो पहले किया है, अब थोड़ा सिचुएशन बदलता हुआ नजर आएगा। अब कंपनी थोड़ी सी बड़ी बन चुकी है, कंपनी का रेवेन्यू अगर आप देखोगे तो सर पहले कुछ और था और आज के डेट में देख सकते हो बड़े लेवल में कंपनी काम कर रही है। मतलब जो भी थर्टी थाउजेंड के आजू बाजू देखने को मिलता था सर वो वन लाख के बाजू में देखने को मिल रहा है, ठीक है। रेवेन्यू ये सारी चीज़ें करोड़ में होती है, ठीक है। तो कुछ ज़्यादा ही अच्छा हो चुका है। तो अब क्या लग रहा है सर, पहले कंपनी मतलब सिक्सटी थ्री या फिफ्टी या सिक्सटी नाइन, लेकिन हंड्रेड मतलब कंपनी ने अपने रेवेन्यू को काफ़ी ज़्यादा बढ़ाया है। तो अब होता क्या है कि सर कंपनी का एक दायरा होता है कि भाई देखो ये मार्केट है, अभी हम इतना ही कवर कर पा रहे हैं, तो मार्केट ने सर ये कंपनी ने पूरे मार्केट को कवर कर दिया, तो अब क्या है कि स्लो ग्रोथ देखने को मिलेगा, ऐसा है, स्लो ग्रोथ देखने को मिलेगा, क्योंकि आपका बिजनेस बड़े लेवल पे काम कर रहा है सर, तो उस तरीके से आपके बिजनेस में जंप नहीं आने वाले हैं जितना आपको और छोटी-छोटी कंपनियों में जंप देखने को मिलने वाला। बाकी मैं यही बोलूँगा कि थोड़ा सावधान है कि देखिए, जो एक्सपर्ट ने बोल रखा है आप चाहे तो उनको फॉलो कर सकते हैं, सबकी अपनी अपनी राय होती है सर, अपनी अपनी मर्जी होती है, अपने हिसाब से देखिए।
और ज़्यादा तो सर मैं आपको बोलूँगा कि शेयर प्राइस फोरकास्ट करने की कोशिश कीजिए, जिस तरीके से ऊपर गया है, अगर नीचे आया है तो सर जिस तरीके से टारगेट बताया जा रहा है, समझ रहे हैं ना, टारगेट जो बताया गया आप दे, आपको तो टारगेट आपने देखा ही, तो ऊपर से अगर ये नीचे गिरता है तो किस कदर नीचे आ जाएगा ये बोलना मतलब एकदम अलग ही लेवल में। तो सोच समझ के टेक्निकली थोड़ा समझिए आपको कैसा लग रहा है नहीं लग रहा है, उसके बाद आपका खुद का डिसीजन लीजिए, किसी पे भरोसा मत कीजिए, ब्लाइंडली भरोसा मत कीजिए, मेरा रिक्वेस्ट है आप लोगों से। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए लेटेस्ट अपडेट के लिए, और कोई और डाउट है तो आप कमेंट कीजिए, वहाँ से मैं आपको नए वीडियो बनाऊँगा और बता दूँगा।